Hello friends, this is me Gargi और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के सर्किट यानी कि arshad warsi, उन्होंने हाल ही में इंडस्ट्री को लेकर बहुत बड़ा खुलासा कर दिया है। एक्टर ने वेतन में असमानता को लेकर एक महत्वपूर्ण बातचीत छेड़ी है। जी हां, तीन दशक से ज्यादा लंबे करियर के साथ arshad warsi ने मुन्ना भाई एम बी बी एस, गोलमाल और इश्किया जैसी फिल्मों में अपने एक्टिंग से लोगों को मंत्रमुग्ध कर दिया है। इसी बीच उनकी हालिया टिप्पणी bollywood में एक गंभीर मुद्दे को उजागर करती है, bollywood पर एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करती है। दरअसल अरशद ने अपने हालिया इंटरव्यू में उन एक्टर्स की बात कही जिनको अच्छी खासी मेहनताना मिलती है, पर फिल्म होती है उनकी टाई टाई फिस। उन एक्टर्स के वेतन आसमान छू रहे हैं, पर फिल्म कुछ खास कमाल नहीं कर पाती। इसी असमानता के बारे में बढ़ती चिंता को संबोधित किया है उन्होंने। उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि इतना ज्यादा जो मिल रहा है नहीं मिलना चाहिए। वारसी ने आगे बताया कि कुछ स्टार्स की बढ़ी हुई फीस इंडस्ट्री में विभाजन पैदा करती है, जिससे उन लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है जो आर्थिक रूप से उतने भाग्यशाली नहीं है। arshad warsi ने बताया कि जहां कुछ एक्टर बहुत ज्यादा रकम कमा रहे हैं, वहीं दूसरे को नुकसान झेलना पड़ रहा है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि ये असंतुलन न सिर्फ इसमें शामिल व्यक्तियों के लिए बल्कि पूरी इंडस्ट्री के लिए हानिकारक है। उन्होंने टिप्पणी की, कुछ एक्टर्स हैं जो बहुत पैसा कमा रहे हैं और उनको मुआवजा देने के लिए बाकी के लोग पीड़ित हो रहे हैं। हालांकि इसमें अरशद ने किसी का नाम नहीं लिया, पर कुछ ऐसे बड़े-बड़े सितारे हैं जिनकी फिल्में लगातार रिलीज हो रही हैं और बैक टू बैक फ्लॉप भी हो रही हैं, पर फीस उनकी हाई है। वैसे अरशद ने कहा है कि bollywood में वेतन असमानता का मुद्दा नया नहीं है, लेकिन वारसी की टिप्पणियां इसे फिर से सुर्खियों में ला देती है। अरशद ने जो कुछ कहा वो कई लोगों के साथ मेल खाता है जो महसूस करते हैं कि इंडस्ट्री की संरचना अक्सर कुछ चुनिंदा लोगों का पक्ष लेती है, जिससे दूसरों को मान्यता और उचित मुआवजे के लिए संघर्ष करना पड़ता है। bollywood इंडस्ट्री सबसे महंगी फिल्म इंडस्ट्री मानी जाती है और इसकी वजह है सितारों की फीस और उनकी फिल्मों का बजट। सलमान खान, शाहरुख खान, अक्षय कुमार से लेकर आमिर खान तक की फीस इतनी ज्यादा है कि कभी-कभी फिल्म के बजट से ज्यादा इन स्टार्स की फीस होती है। रिपोर्ट्स की माने तो bollywood के चर्चित कलाकारों के बारे में बताते हैं जो एक फिल्म के लिए भारी भरकम फीस लेते हैं, पर फिल्में उनकी खास कमाल नहीं कर पाती। इसी वजह से जो टीम के बाकी लोग होते हैं जो बैक में काम करते हैं, उनकी मेहनताना उतनी नहीं हो पाती।
बात अगर बी टाउन के खिलाड़ी कुमार की करें तो अक्षय की लगातार सरफिरा, बड़े मियां छोटे मियां, सम्राट पृथ्वीराज, मिशन रानीगंज, सेल्फी, राम सेतु सभी फिल्में फ्लॉप रही। दो हज़ार बाईस के बाद से उन्होंने सिर्फ एक हिट फिल्म दी थी, वो थी O M G to. Reports की माने तो अक्षय कुमार bollywood के अकेले ऐसे एक्टर हैं जिनकी हर साल चार से पांच फिल्में रिलीज होती हैं और वो हर फिल्म में एक सौ सत्रह से एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। अगले हैं bollywood के किंग खान शाहरुख खान। वो bollywood के बादशाह कहे जाते हैं। ऐसे में उनकी फीस भी जाहिर है मामूली नहीं होगी। समय के साथ उनकी फीस में भी इजाफा हो रहा है। रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म पठान के लिए शाहरुख खान को सौ करोड़ रुपए फीस दी गई थी। रिपोर्ट्स की माने तो एक फिल्म के लिए शाहरुख एक सौ पचास करोड़ से लेकर दो सौ पचास करोड़ रुपए तक की फीस वसूलते हैं। वहीं किंग खान की जीरो दो हज़ार अठारह में आई थी, फैन दो हज़ार सोलह में, जब हैरी मैट सेजन दो हज़ार सत्रह, बिल्लू दो हज़ार नौ पर सभी फ्लॉप रही। अगला है bollywood के मिस्टर परफेक्शनिस्ट यानी कि आमिर खान, पर इनका भी जादू कुछ समय से खास चल नहीं रहा। वहीं इनकी फीस की बात करें तो रिपोर्ट्स की माने तो वो एक फिल्म के लिए पचहत्तर से अस्सी करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। ठग्स ऑफ हिंदुस्तान दो हज़ार अठारह में आई थी। ये फिल्म तीन सौ दस करोड़ रुपए के बजट में बनी थी, लेकिन इसने देश भर में सिर्फ एक सौ छिहत्तर दशमलव चार तीन करोड़ रुपए का ही बिजनेस किया था। मंगल पांडे the rising दो हज़ार पाँच में आई। ये फिल्म करीब सैंतीस करोड़ के बजट से बनाई गई थी, लेकिन इसने कुल सत्ताईस दशमलव आठ छह करोड़ की ही कमाई की थी। माना जाता है कि ये फिल्म आमिर के करियर की सबसे बड़ी फ्लॉप साबित हुई थी। लाल सिंह चड्ढा दो हज़ार बाईस, ये फिल्म एक सौ अस्सी करोड़ के बजट में बनी। इस फिल्म ने अब तक सिर्फ पैंतालीस दशमलव आठ तीन करोड़ रुपए ही कमाए हैं। इसके बाद लाल सिंह चड्ढा को नेटफ्लिक्स पर भी रिलीज किया गया, उसमें भी वो कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं ला पाए। अब आते हैं दबंग खान पर यानी कि सलमान खान। सलमान खान की fees as per the reports एक फिल्म की सत्तर से पचहत्तर करोड़ रुपए वो चार्ज करते हैं। वही फिल्मों की बात करें तो सलमान खान की किसी का भाई किसी की जान दो हज़ार तेईस में आई थी, रेस थ्री दो हज़ार अठारह में, ट्यूबलाइट दो हज़ार सत्रह, अंतिम दो हज़ार इक्कीस। ये सब फिल्में जो थी वो खास कमाल नहीं कर पाई और ये भी फ्लॉप के कैटेगरी में ही आते हैं। पर फिर भी ये bollywood के टॉप एक्टर्स हैं। भले ही फिल्में ना चले, भले ही प्रोड्यूसर्स कर्जे में डूब जाए, पर ये एक्टर्स हैं कि अपनी फीस कम करते ही नहीं है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि arshad warsi ने जो वेतन असमानता पर बात कही है तो कहीं ना कहीं सच है, पर खुलकर ये भी नहीं कह पा रहे हैं क्योंकि कुछ लोगों के साथ तो ये भी काम कर रहे हैं। वैसे आपके हिसाब से कौन-कौन से ऐसे एक्टर्स हैं जो फ्लॉप फिल्मों के बावजूद हाईएस्ट पेड एक्टर्स हैं बी टाउन में? कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी ऐसे ही स्टोरीज के लिए तुरंत सब्सक्राइब कीजिए Shreshth Bharat को।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.